हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study Nonstop पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग इंग्लिश के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे और ये सभी क्वेश्चंस मैंने UPPCL में जिस तरह के क्वेश्चंस previous year में पूछे गए थे उसी पैटर्न पर, उसी पर बेस्ड क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। तो सारे ही क्वेश्चंस आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, सबसे पहले आपके सामने है जिसमें आपको फिगर ऑफ स्पीच बताना है। दिया गया है the camel is ship of the desert, यानी कि ऊंट रेगिस्तान का जहाज है। ऊंट रेगिस्तान का जहाज है। यहाँ पे कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा? ऑप्शन है सिमिली, मेटाफर, ऑक्सीमोरॉन, पर्सोनिफिकेशन। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, मेटाफर। मेटाफर जिसको रूपक अलंकार कहते हैं हिंदी में। हिंदी में जिस तरह रूपक अलंकार होता है उसी तरह इंग्लिश में आपका मेटाफर होता है। इसमें क्या होता है कि इसमें मान लीजिए दो वस्तुओं के बीच कोई क्वालिटी मैच कर रही होती है तो एक वस्तु को दूसरी वस्तु बोल दिया जाता है डायरेक्ट, तो वहाँ पे मेटाफर होता है। अगर दो वस्तुएं हैं उनके बीच में कोई क्वालिटी मैच करती है तो एक वस्तु को दूसरे के जैसा बताया जाता है, तो वहाँ पे सिमली होता है। सिमली को हिंदी में उपमा कहते हैं। इसमें लाइक या एज जैसे वर्ड दिखाई देते हैं। अगर यहाँ पे जैसे the camel is like ship of the desert होता, यानी कि ऊंट रेगिस्तान के जहाज जैसा है, तो वहाँ पे सिमली होता। लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट बोल दिया गया कि ऊंट रेगिस्तान का जहाज है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? मेटाफर। तो दोस्तों यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, मेटाफर। फिर बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन है why man if the river were dry I am able to fill it with tears. तो यहाँ पे जो है कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा? यहाँ पे दिया गया why man if the river were dry, अगर नदी सूख गई होती, I am able to fill it with tears, मैं इसको अपने आंसुओं से भर पाता। तो यहाँ पे आप बताइए कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा? अपोस्ट्रोफी। तो यहाँ अपोस्ट्रोफी तो संबोधन अलंकार होता है, जब किसी निर्जीव वस्तु को या किसी भाव को संबोधित किया जाता है, जैसे कि वो इंसान हो तो वहाँ पे होता है अपोस्ट्रोफी। हाइपरबोली, तो हाइपरबोली यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी। हाइपरबोली जब इसको हिंदी में बोलते हैं अतिशयोक्ति अलंकार, तो इसमें किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा करके कहा जाता है या बहुत कम करके कहा जाए तब भी जो है वहाँ पे हाइपरबोली होता है। तो यहाँ पे जो है if the river were dry, यानी नदी अगर सूख जाती तो मैं उसको आंसुओं से भर देता, तो यहाँ पे बात को बहुत बढ़ा चढ़ा करके कहा जा रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा? हाइपरबोली हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है Many are called but few are chosen. तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? बहुत बुलाए जाते हैं लेकिन कुछ चूज किए जाते हैं। तो यहाँ पे कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा? एंटीथेसिस, अपोस्ट्रोफी, पर्सोनिफिकेशन या नन ऑफ these. तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एंटीथेसिस। एंटीथेसिस जिसको हिंदी में अगर कहा जाएगा तो इसको कह सकते हैं प्रतिपक्षता अलंकार। प्रतिपक्षता अलंकार इसको कह सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें दो टर्म्स या कह सकते हैं दो बातों के बीच में कंट्रास्ट होता है, यानी एक चीज दूसरे के अगेंस्ट होती है, तो वहां पे जो है होता है एंटीथेसिस। तो यहाँ पे जैसे कहा गया मेनी आर कॉल्ड, बहुत लोग बुलाए जाते हैं, बट फ्यू आर चोजन, तो दोनों बातों में आपको कंट्रास्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे मेनी है और यहाँ पे फ्यू, तो दोनों टर्म्स एक दूसरे के अगेंस्ट हैं, तो इसलिए जो है यहाँ पे एंटीथेसिस हो जाएगा। और अपोस्ट्रोफी आपको पता ही है कि इसमें संबोधन अलंकार होता है, जिसमें किसी निर्जीव वस्तु या किसी भाव को संबोधित किया जाता है, जैसे कि वो इंसान हो। पर्सोनिफिकेशन यानी कि मानवीकरण, इसमें किसी निर्जीव वस्तु को ऐसे उसको दर्शाया जाता है जैसे कि वो इंसान हो। और बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आपके सामने दिया गया है, Riya heard the last piece of pie calling her name. Riya ने सुना द लास्ट पीस, जो आखिरी टुकड़ा था, ऑफ पाई। पाई यहाँ पे कोई खाने की चीज़ होगी जो विदेशों में होती होगी, मुझे तो नहीं पता इसके बारे में। तो पाई जो है कोई खाने की चीज़ है, तो उसका आखिरी टुकड़ा जो है उसका नाम बुला रहा है, रिया ने ऐसा सुना। तो यहाँ पे बताना है कौन सा जो है फिगर ऑफ स्पीच होगा, सिमली या मेटाफर, पर्सोनिफिकेशन या नन ऑफ these. तो दोस्तों यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, पर्सोनिफिकेशन। यहाँ पे कोई खाने की चीज़ है और उसको ऐसे दर्शाया जा रहा है कि वो जैसे इंसान हो, क्योंकि यहाँ पे क्या कहा गया कि last piece of pie calling her name, जो आखिरी टुकड़ा था खाने का वो उसका नाम बुला रहा है, तो वो निर्जीव वस्तु है, वो नाम कैसे बुला सकता है, तो इसको इंसान की तरह दर्शाया जा रहा है, इसलिए यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, मानवीकरण। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला है आपके सामने, we saw a comedian last night, he was seriously funny. हमने एक कॉमेडियन देखा लास्ट नाइट, वो सीरियसली फनी था। तो यहाँ पे जो है कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होगा, सिमली, मेटाफर, अपोस्ट्रोफी या ऑक्सीमोरोन। तो दोस्तों यहाँ पे ऑक्सीमोरोन हो जाएगा। ऑक्सीमोरोन जिसका हिंदी मीनिंग होता है विरोधाभास, विरोधाभास अलंकार। तो यहाँ पे जो है कहा गया कि कॉमेडियन देखा लास्ट नाइट, वो सीरियसली फनी था। तो जब एक व्यक्ति या किसी वस्तु के दो विपरीत गुणों को एक साथ दर्शाया जाता है तो वहाँ पे होता है ऑक्सीमोरोन। जैसे यहाँ पे कहा गया कि वो सीरियसली फनी था, वो गंभीरतापूर्वक जो है मजाकिया था। तो गंभीर होना और मजाकिया होना दोनों बातें एक दूसरे के विरुद्ध ही होती हैं, तो इसलिए जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीमोरोन। डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला है, In the following question a sentence is given which has an error in it, spot the error in the sentence. तो दोस्तों यहाँ पे जो है सेंटेंस दिया गया है, इसमें एरर बताना है किस पार्ट में है। यहाँ पे ए बी सी डी करके है, तो आप बताइए किस पार्ट में एरर है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है combining the ongoing crisis in Europe, Europe में जो क्राइसिस चल रहे हैं उस, उनको मिला करके the data does make a case for pause. Data जो है वो बनाता है एक केस फॉर पॉज, मतलब कि विराम के लिए। तो यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एरर कहाँ पे है? तो दोस्तों यहाँ पे आ गया the data does make a case for a pause. तो यहाँ पे जो है अफर्मेटिव सेंटेंस है तो उसके साथ डज नहीं आएगा। डज तो या तो नेगेटिव के साथ आता है, मतलब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो वहाँ पे जो है नेगेटिव के साथ डज या डू आता है, या जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है वहाँ पे डू या डज आता है। तो यहाँ पे डज नहीं आना चाहिए था, यहाँ पे ये हो सकता है the data makes a case for a pause. तो यहाँ पे जो है एरर है आपके सी पार्ट में, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा, the data does make a case. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है when she arrived to attend the wedding of her friend she had been dressed in dark colour. तो यहाँ पे भी आपको क्या बताना है, एरर बताना है। When she arrived to attend the wedding of her friend, तो यहाँ पे आप देखिए टेंस कौन सा है, ये है पास्ट इंडेफिनिट। शी अराइव्ड यहाँ पे सेकेंड फॉर्म है वर्ब की। तो यहाँ पे जो सेंटेंस दिया गया है she had been dressed in dark colour, ये दिया गया है आपको पैसिव वॉइस में। तो यहाँ पे जब ये जो पहला यहाँ पे पार्ट है ये है पास्ट इंडेफिनिट में, तो दूसरा पार्ट भी आपका पास्ट इंडेफिनिट में होना चाहिए था और हैड बीन नहीं होगा, पैसिव वॉइस में है तो यहाँ पे सी वॉज हो जाएगा, she was dressed in dark colour. तो यहाँ पे भी जो है आपका ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। सी पार्ट में गलती है, सी हैड बीन ना होकर के she was dressed in dark colour हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है Bani who studies medicine at present hopes to go abroad after graduation. तो दोस्तों इसमें एरर बताइए कहाँ पे है। तो दोस्तों यहाँ पे Bani who studies medicine at present, Bani जो मेडिसिन की पढ़ाई कर रही है प्रेजेंट में, होप्स उम्मीद रखती है टू गो अब्रॉड बाहर जाने का आफ्टर ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के बाद। तो यहाँ पे जो है क्या यहाँ पे स्टडीज आएगा, वो प्रेजेंट में मेडिसिन की पढ़ाई कर रही है, तो यहाँ पे जो है स्टडीज नहीं होगा। स्टडीज तो प्रेजेंट इंडेफिनिट के लिए होता है, यानी कि वो पढ़ाई करती है, यहाँ पे प्रेजेंट में कर रही है, तो यहाँ पे हु इज स्टडीइंग होगा। तो पहले पार्ट में गलती हो जाएगी, बानी हु स्टडीज नहीं होगा, यहाँ पे हु इज स्टडीइंग हो जाएगा।
medicine at present hopes to go abroad after graduation. तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है an overdose of any medicine is enough fatal to a plant as to a man. तो दोस्तों यहाँ पे बताइए एरर कहाँ पे है। तो यहाँ पे जो है an overdose of any medicine is enough fatal, यहाँ पे जो है एरर है, यहाँ पे फैटल इनफ होगा, फैटल इनफ, क्योंकि यहाँ पे फैटल क्या है, एडजेक्टिव है, फैटल एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव या एडवर्ब के साथ जब भी इनफ आता है तो हमेशा बाद में आता है। इनफ जो है जब एडजेक्टिव या एडवर्ब के साथ आएगा तो बाद में आएगा, और इनफ जो है अगर नाउन के साथ आएगा, किसी नाउन के साथ आएगा तो पहले आता है। जैसे इनफ मनी या इनफ पेन्स, तो नाउन के साथ आएगा तो पहले आएगा, लेकिन अगर एडजेक्टिव के बाद आएगा तो बाद में आएगा। जैसे कि यहाँ पे फैटल इनफ होगा या गुड इनफ, इस तरह से। तो यहाँ पे जो है किस पार्ट में गलती है, ऑप्शन सी इनफ फैटल, यहाँ पे क्या होगा, फैटल इनफ। फिर दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है complete the following sentence by choosing the most appropriate from the given word. तो दोस्तों यहाँ पे जो है जो खाली जगह है यहाँ पे सही वर्ड आपको फिलअप करना है। दिया गया है architects define a physical structure as a set of materials arranged in such a way that these materials can dash the downward pull of gravity. तो दोस्तों यहाँ पे दिया गया है आर्किटेक्ट्स, यानी कि जो आर्किटेक्ट्स होते हैं डिफाइन ए फिजिकल स्ट्रक्चर, एक फिजिकल स्ट्रक्चर को इस तरह से परिभाषित करते हैं जैसे as a set of material arranged, कि उनका जो अरेंजमेंट किया गया है मटेरियल्स का इन सच वे, इस तरीके से दैट दीज मटेरियल्स कैन, कि ये जो मटेरियल है वो कर सकें, क्या कर सकें, यहाँ पे जो है डिसलॉज हो जाएगा या मिमिक या रेजिस्ट या एम्पलीफाई। तो दोस्तों यहाँ पे जो है सही ऑप्शन होगा रेजिस्ट, कि वो रेजिस्ट कर सकें क्या, the downward pull of gravity, जो ग्रेविटी होती है वो नीचे को खींचती है तो उसको जो है रेजिस्ट कर सके। तो आर्किटेक्ट जो है इस तरह से बनाते हैं स्ट्रक्चर को कि उसमें जो मटेरियल का अरेंजमेंट है वो ग्रेविटी को रेजिस्ट कर सके। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पे डिसलॉज, इसका मतलब तो हटाना होता है, और मिमिक, मिमिक का मतलब क्या होता है, नकल, नकल करना, और एम्पलीफाई मतलब बढ़ाना होता है। तो यहाँ पे रेजिस्ट का मतलब होता है प्रतिरोध करना, यानी कि वो ग्रेविटी का प्रतिरोध या विरोध कर सके। तो इस तरह से जो है यहाँ पे सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है आपके सामने complete the following sentence by choosing the most appropriate from the given word. तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको फिल करना है सही वर्ड खाली जगह पे। दिया गया है although prices dash during the fuel shortage.
The suppliers actually saw dash in profits. तो यहाँ पे जो है क्या फिलअप होगा, पहला ऑप्शन है शॉर्ट अप, शॉर्ट अप मतलब इंक्रीज होना, और एन एक्सपेंशन, एक्सपेंशन मतलब होता है बढ़ोतरी। तो यहाँ पे जो है इसको ले सकते हैं शॉर्ट अप और यहाँ पे एन एक्सपेंशन, एन एक्सपेंशन। तो हालाँकि आल्दो प्राइसेस शॉर्ट अप, यानी हालाँकि प्राइसेस जो है शॉर्ट अप मतलब इंक्रीज हुई during the fuel shortage, fuel shortage के दौरान जो है कीमतें बढ़ी। द सप्लायर्स एक्चुअली सॉ, लेकिन सप्लायर्स ने क्या देखा, एन एक्सपेंशन, बढ़ोतरी देखी प्रॉफिट्स में, उनके जो प्रॉफिट्स हैं उसमें बढ़ोतरी देखा। तो यहाँ पे यही इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, shot up and expansion. इसके अलावा अगर कोई ऑप्शन फिल करेंगे तो सही सेंस बनेगा नहीं। जैसे इंक्रीज्ड और अ लॉस करते हैं तो हालाँकि कीमतें बढ़ गई फ्यूल शॉर्टेज के दौरान, लेकिन सप्लायर्स ने क्या देखा, नुकसान देखा। तो यहाँ पे इस तरह का कोई सेंस बन नहीं रहा है, क्योंकि दिया गया हालाँकि कीमतें बढ़ गई लेकिन, तो यहाँ पे जो है आगे दिखाना है कि कीमतें बढ़ गई लेकिन उसका ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा, क्योंकि हालाँकि लगा है। तो यहाँ पे जो है प्रॉफिट जैसा मतलब दूसरे पार्ट में भी आपको कुछ पॉजिटिव ही दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पे एन एक्सपेंशन और शॉर्ट अप दोनों जो है यहाँ पे आ जाएँगे, ठीक है। इसी तरह और भी जो ऑप्शन है उसमें आपको सही सेंस बनेगा नहीं, तो यही सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा शॉर्ट अप और एन एक्सपेंशन। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है despite his age he has a silly and dash sense of humour. तो दोस्तों यहाँ पे जो है क्या हो जाएगा, डिस्पाइट हिज एज यानी कि उसकी उम्र के बावजूद, ही हैज ए सिली उसके पास है मूर्खतापूर्ण and dash sense of humour. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्राइबियल मतलब होता है तुच्छ, मेच्योर मतलब क्या होता है परिपक्व, एडोलसेंट मतलब होता है कम उम्र का या जो है किशोर, और यूथफुल मतलब होता है युवा। तो यहाँ पे जो है उसकी उम्र के बावजूद ही है जो सिली मतलब उसके पास मूर्खतापूर्ण, और एडोलसेंट हम यहाँ पे कह सकते हैं, एडोलसेंट मतलब कम उम्र का, यानी कि डिस्पाइट हिज एज उसकी उम्र के बावजूद, यानी उसकी जो उम्र है वो ज़्यादा होगी, ही है जो सिली उसके पास मूर्खतापूर्ण और जो है कम उम्र का सेंस ऑफ ह्यूमर है, तो यहाँ पे एडोलसेंट हो जाएगा। इसके अलावा अगर कुछ फिल करेंगे तो वहाँ पे उतना सही सेंस बनेगा नहीं। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है choose the one which most similar in meaning और which best expresses the right meaning of given word. तो यहाँ पे मोस्ट सिमिलर इन मीनिंग यानी सिनोनिम बताना है।
दिया गया है प्रोटागोनिस्ट। तो दोस्तों प्रोटागोनिस्ट का मीनिंग क्या होता है? तो इसका मतलब होता है प्रमुख किरदार। कोई प्ले है या कोई ड्रामा वगैरह है तो उसमें जो प्रमुख किरदार होता है, मेन करेक्टर जो होता है, उसको कहते हैं प्रोटागोनिस्ट, प्रमुख किरदार। तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रिजर्व पर्सन। रिजर्व पर्सन मतलब जो रिजर्व रहता हो ऐसा व्यक्ति। टैलेंटेड चाइल्ड तो ये भी नहीं होगा। फियरलेस, निडर, ये भी नहीं होगा। लीडिंग करेक्टर, लीडिंग करेक्टर यानी कि प्रमुख किरदार, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है choose the one which is most similar in meaning और which best expresses the right meaning of the given word. तो दोस्तों यहाँ पे क्या दिया गया है? यहाँ पे दिया गया है आपको एन ऑलिव ब्रांच, ये जो है एक तरह का ईडियम हो जाएगा। तो इसका जो है क्या बताना है आपको? मोस्ट सिमिलर मीनिंग। तो इसका जो है सबसे सही मीनिंग क्या होगा? A lady, an idea, a wicked person, an offer of peace. तो एन ऑलिव ब्रांच इसका जो मीनिंग होता है वो होता है शांति का प्रस्ताव। शांति का प्रस्ताव, शांति प्रस्ताव जो है इसका मीनिंग होता है एन ऑलिव ब्रांच। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, an offer of peace. An offer of peace यानी शांति का प्रस्ताव। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है यहाँ पे दिया गया है प्रोट्रैक्ट और क्या बताना है? नियरली अपोजिट। यहाँ पे एंटोनिम बताना है अपोजिट। प्रोटेक्ट का मीनिंग क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है बढ़ाना। नॉट टू डिस्प्ले मतलब डिस्प्ले नहीं करना। Not to be careful about the future, future के बारे में केयरफुल नहीं होना। To indulge in extravagance, indulge मतलब शामिल होना, एक्स्ट्रावैगेंस मतलब फिजूल खर्ची में, फिजूल खर्ची में शामिल होना, तो ये भी नहीं होगा। टू कट शॉर्ट मतलब छोटा करना, तो यहाँ प्रोट्रैक्ट मतलब बढ़ाना, टू कट शॉर्ट मतलब छोटा करना, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, to cut short, option D. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे भी अपोजिट बताना है किसका? स्टार्क का। तो दोस्तों स्टार का मीनिंग क्या होता है? खुला हुआ। तो यहाँ पे सेफ मतलब सुरक्षित होता है, नियर बाई मतलब नज़दीक, कवर्ड मतलब ढका हुआ, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ढका हुआ, ऑप्शन सी। एलिगेंट मतलब क्या होता है? तो दोस्तों एलिगेंट मतलब होता है सजीला, सजीला या सुंदर तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो गया। फिर लेते हैं अगला question, choose the word which is close to the opposite in meaning of the bold word in the sentence. तो यहाँ पे सेंटेंस में बोल्ड वर्ड दिया गया है डिस्पाइसेस, इसका अपोजिट आपको बताना है। तो डिस्पाइसेस का मीनिंग क्या होता है? घृणा करना, घृणा करना होता है या आलोचना करना।
आलोचना करना या घृणा करना जो है होता है डिस्पाइजेस का meaning. She despises classical music, वो क्लासिकल म्यूजिक से घृणा करती है या क्लासिकल म्यूजिक की आलोचना करती है। तो यहाँ पे रेस्पेक्ट्स, तो ये तो हो जाएगा सम्मान करना। कॉम्प्रीहेंड्स मतलब क्या होता है, समझना, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं। एंड्योर्स मतलब क्या होता है, सहना, तो ये भी नहीं होगा। एप्रिसिएट मतलब प्रशंसा करना, तो यही इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर, ऑप्शन डी। वो घृणा करती है या आलोचना करती है, और इधर अपोजिट में हो जाएगा कि वो प्रशंसा करती है। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom. तो दोस्तों यहाँ पे ईडियम दिया गया है टुक टू हर हील्स। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका मीनिंग बताना है, तो ये तो पास्ट टेंस में है, अगर इसका प्रेजेंट होता तो टेक टू हर हील्स, या हम कह सकते हैं take to someone, someone's heels, इसका मीनिंग क्या होता है, तो इसका मत-, मतलब होता है भाग जाना। टुक टू हर हील्स मतलब वो भाग गई। तो यहाँ पे इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, बेंट डाउन, तो ये नहीं होगा, बेंट डाउन मतलब झुकना। किक्ड ऑफ हर शूज, तो ये भी नहीं होगा। रैन ऑफ मतलब भाग गई, तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, option C. Rubbed her heels, तो यहाँ पे अपनी एड़ियों को रगड़ा, तो यह भी नहीं होगा, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, अगला है choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom. तो दोस्तों यहाँ पे भी ईडियम दिया गया है a bolt from the blue, इसका मतलब क्या होता है, बहुत ही आश्चर्यजनक, बहुत ही आश्चर्यजनक, बहुत ही आश्चर्यजनक। तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, a piece of bad luck, तो ये नहीं होगा। अ कंप्लीट सरप्राइज मतलब कि ऐसी कोई चीज़ जो पूरी तरह से आश्चर्यजनक है, तो यही इसका राइट आंसर होगा, अ कंप्लीट सरप्राइज। फिर दोस्तों अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Choose the word from the given alternative which can be substituted for the given phrase. तो यहाँ पे जो है फ्रेज दिया गया है और इसके लिए एक वर्ड आपको बताना है, यानी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का क्वेश्चन हो जाएगा। चैंटिंग ऑफ मैजिक स्पेल्स, इसका मतलब क्या होता है, चैंटिंग ऑफ मैजिक स्पेल्स मतलब कि चैंटिंग मतलब जाप करना, मैजिक स्पेल्स मतलब कि जादू के कोई मंत्र वगैरह है उनका जाप करना, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ मंत्र जाप करना, मंत्र जाप करना। और यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नरेशन। तो नरेशन मतलब वर्णन करना होता है, वर्णन करना। रेसिटेशन मतलब क्या होता है, मतलब कोई चीज़ बोल करके पढ़ना या सुनाना, ठीक है, मतलब आवाज़ के साथ पढ़ना को कहते हैं रेसिटेशन, आवाज़ के साथ पढ़ना। और फिर है इनकैंटेशन, तो यही इसका राइट आंसर होगा इनकैंटेशन। इनकैंटेशन का मतलब क्या होता है, तो दोस्तों इनकैंटेशन का मतलब भी होता है मंत्र जाप करना, मंत्र जाप करना।
और इसके अलावा अटरेंस का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कथन। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है in the following questions a sentence has been given in active और पैसिव वॉइस। तो यहाँ पे जो है आपको सेंटेंस दिया है जो कि या तो एक्टिव में होगा या पैसिव में, और उसको आपको बनाना है पैसिव या एक्टिव में। तो एक्टिव होगा तो पैसिव बनाना है, पैसिव है तो एक्टिव। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, Rashmi was moved to tears at the sight of the miserable dog. तो दोस्तों यहाँ पे जो है ये पैसिव वॉइस में है, पैसिव वॉइस में है रश्मि वॉज मूव्ड। तो जब पास्ट इंडेफिनिट में होता है तब जो है उसका पैसिव बनाते हैं तो वाज आ जाता है। तो यहाँ पे जो है आपको देखना है कि यहाँ पे जो एक्टिव वॉइस का सेंटेंस है वो पास्ट इंडेफिनिट में कौन सा है। ऑप्शन में आप डायरेक्ट देखिए, दिया गया है the sight of miserable dog had moved. तो ये जो है हैड आ गया यहाँ पे पास्ट परफेक्ट, तो ये नहीं होगा। The sight of the miserable dog moved Rashmi to tears, तो यहाँ पे ये जो है dog moved, the sight of the miserable dog moved Rashmi to tears, तो ये जो है पास्ट इंडेफिनिट में है, तो यही इसका राइट आंसर देगा। इसके अलावा सी ऑप्शन देखेंगे, the sight of the miserable dog moves Rashmi, तो यहाँ पे जो है मूव्स आ गया यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट, तो ये भी गलत हो जाएगा आपका। The sight of the miserable dog has moved, present perfect आ गया, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे सबसे पहले क्या देखेंगे, टेंस आप देखेंगे और किस टेंस से, अगर ये पैसिव है यहाँ पे तो आपको ये देखना है कि इसका एक्टिव जो है कौन सा टेंस रहा होगा, ठीक है। तो उस तरह से आप आसानी से कर पाएंगे ऑप्शंस को एलिमिनेट करके। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, we had to stop all other work to complete our assignment. तो यहाँ पे जो है दिया गया है एक्टिव वॉइस में, अब इसको पैसिव बनाना है तो क्या करना होगा, सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट है उसको ले आना है सबसे पहले। We had to stop, verb है, वर्ब के बाद जो आता है वो होता है ऑब्जेक्ट। ऑल अदर वर्क जो है ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो सबसे पहले ऑल अदर वर्क आ गया। हैड टू है यहाँ पे, तो जब इस तरह से टू आता है, मतलब हैड टू या हैज टू या वाज टू, तो वो हो जाता है टू बी, यहाँ पे हैड टू बी हो जाएगा, हैड टू बी। तो अब आप ऑप्शन में डायरेक्ट देखिए हैड टू बी किसमें है, तो पहले ही ऑप्शन में आप देखेंगे हैड टू बी है। All other work had to be stopped by us to complete our assignment, तो यही इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा अगर आप बी ऑप्शन में देखेंगे all other work was stopped, यहाँ पे हैड टू बी नहीं आया। All other work has to be, has to be आ गया, तो ये गलत हो जाएगा। All other work had stopped, तो यहाँ पे भी गलत हो जाएगा। तो ए ऑप्शन बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, The Gandhi ji started the Quit India movement in 1942। तो यहाँ पे जो है ये एक्टिव में है और टेंस आप देखेंगे तो सब जो है टेंस कौन सा है, टेंस है आपका past indefinite. Gandhi ji started, Gandhi ji ने शुरू किया क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, वर्ब के बाद है द क्विट इंडिया मूवमेंट, ये सबसे पहले आ जाएगा। और पास्ट इंडेफिनिट है तो पास्ट इंडेफिनिट को चेंज करते हैं तो वाज या वर आता है, वाज या वर आता है, क्योंकि द क्विट इंडिया मूवमेंट ये सिंगुलर है तो इसलिए वाज आएगा। Started by Gandhi ji in 1942, यही इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सीधे देखना था, ये पास्ट इंडेफिनिट है तो वाज या वर आएगा, फिर जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो इस तरह का जो है ऑप्शन में आप चेक करते तो आराम से ऑप्शन से कर लेते। यहाँ पे स्टार्टेड आ गया, यहाँ हैड बीन आ गया और यहाँ पे वाज बीन आ गया। तो इस तरह से आप आराम से एलिमिनेट करके पहला ऑप्शन टिक कर सकते थे। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, thick clouds have overcast the sky. Overcast मतलब होता है ढक लेना। तो यहाँ पे मोटे बादलों ने स्काई को ढक लिया है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। और इसका जब पैसिव बनाएंगे, ये एक्टिव है, पैसिव बनाते हैं तो यहाँ पे हैव की जगह क्या आ जाता है, हैज़ बीन या हैव बीन आता है। वो जो है ऑब्जेक्ट जो आएगा, जैसे द स्काई है तो उसके अनुसार होगा द स्काई, ये ऑब्जेक्ट है, ये सबसे पहले आ जाएगा और इसके साथ जो है हैज़ बीन लगेगा, हैज़ बीन। फिर जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ओवरकास्ट ये जो है थर्ड फॉर्म ही है तो ओवरकास्ट ही हो जाएगा। तो यहाँ ऑप्शन में ही डायरेक्ट देखिए, यहाँ पे द स्काई वॉज है तो ये नहीं होगा, द स्काई ओवरकास्ट ये भी नहीं होगा, द स्काई इज ओवरकास्ट ये भी नहीं होगा, द स्काई हैज़ बीन, यहाँ पे हैज़ बीन है और overcast by thick clouds, thick clouds यहाँ पे सब्जेक्ट था और ये जो है बाई के बाद आ जाएगा यहाँ पे, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे जो है या तो डायरेक्ट दिया होगा या इनडायरेक्ट, और उसको आपको बनाना है। अगर इनडायरेक्ट है तो डायरेक्ट बनाना है, डायरेक्ट है तो इनडायरेक्ट। तो दिया गया है there are ceremonies going on, she said to me. तो दोस्तों यहाँ पे सी सैड टू मी है रिपोर्टिंग वर्ब में, तो इसका क्या हो जाएगा, she told me, she told me. यहाँ पे शी टोल्ड दैट आ गया, ये नहीं होगा, शी टोल्ड मी, फिर जो है फिर दैट आएगा, she told me that. There are, यहाँ आर है तो अब ये रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो ये रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट टेंस में हो जाएगी। तो डियर आर की जगह क्या हो जाएगा, पास्ट टेंस यानी वर हो जाएगा। तो there were, there were ceremonies going on, यही इसका राइट आंसर का ऑप्शन बी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है She said to him what a hot day. तो दोस्तों यहाँ पे जो है एक्सक्लेमेटरी साइन है, यानी कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस हो जाएगा यहाँ पे रिपोर्टेड स्पीच। तो यहाँ पे सी और यहाँ पे जो है फिर आ जाएगा एक्सक्लेम्ड, सी एक्सक्लेम्ड। और यहाँ पे जो है आपको देखना है रिपोर्टेड स्पीच जो सेंटेंस है इसमें सेंटेंस का भाव कैसा है। तो व्हाट ए हॉट डे मतलब कितनी गर्मी का दिन है। तो ये गर्मी का दिन किसी को अच्छा तो लगता नहीं है जब बहुत गर्मी हो, तो आदमी खुश होकर के तो कहेगा नहीं, आदमी दुखी होकर के कहेगा, निराश होकर के कहेगा कि कितनी गर्मी का दिन है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है सौरोफुली आ जाएगा। अगर खुशी वाली बात होती तो होता जॉयफुली, सी एक्सक्लेम जॉयफुली, तो यहाँ पे सौरोफुली आ जाएगा। फिर जो है उसके बाद आएगा that, she exclaim sorrowfully that, और इस तरह का ऑप्शन आप देख लीजिए, she exclaim sorrowfully that it was a hot day. तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है the principal said to Meet, ये मीत है जो कि एक नाम है, congratulation wish you success in life. तो यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या होगा, सैड टू की जगह हो जाएगा यहाँ पे कांग्रेचुलेशन, उन्होंने बधाई दी है तो कांग्रेचुलेटेड हो जाएगा, द प्रिंसिपल कॉन्ग्रेचुलेटेड। तो यहाँ पे द प्रिंसिपल विश्ड है, ये गलत हो जाएगा। द प्रिंसिपल सैड, सैड नहीं आएगा, सैड टू की जगह कॉन्ग्रेचुलेटेड आ जाएगा। द प्रिंसिपल कॉन्ग्रेचुलेटेड यहाँ भी है और यहाँ भी, किसको, मीत को कॉन्ग्रेचुलेट किया, एंड विश्ड, विश भी किया है तो यहाँ एंड विश्ड आएगा ना कि एंड सैड, तो ये वाला भी गलत हो जाएगा। पहला ऑप्शन जो है राइट आंसर होगा the principal congratulated Meet and wished him success in life. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है you can't bathe in this sea, she said to me it's very rough. तो दोस्तों यहाँ पे जो है क्या होगा, she said to me, said to का बन जाएगा told me, she told me. तो सी टोल्ड मी जो है किसमें है, ऑप्शन ए में सी टोल्ड मी, और यहाँ पे भी है सी टोल्ड मी, इसको आप हटा दीजिए। सी टोल्ड मी दैट, और यू यहाँ पे है यू, तो यू जो है किसके अनुसार चेंज होता है, ये सेकंड पर्सन है, इसकी मैंने आपको ट्रिक बताई थी सन वन टू थ्री। जो फर्स्ट पर्सन होता है वो सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, और थर्ड पर्सन जो है उसमें नो चेंज। तो यहाँ पे जो है यू ये सेकंड पर्सन है और ये ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, तो मी के अनुसार चेंज होगा। She told me that, me के अनुसार चेंज होगा तो आई आ जाएगा, आई, और यहाँ पे जो है आपने देखा यू है, तो ये जो है कैंसिल हो गया, तो बचा यही she told me that I, और कांट है तो इसका पास्ट बन जाएगा couldn't, couldn't bathe on the sea, As it was very rough. तो यहाँ पे पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है in this question there is a sentence of which some parts have been jumbled up, rearrange these parts to produce the correct sentence, choose the correct sequence. तो दोस्तों यहाँ पे जो है सेंटेंस के कुछ पार्ट दिए गए हैं वन टू थ्री फोर करके, जो कि जम्बल्ड अप है, यानी इधर उधर कर दिए गए हैं। इनको रीअरेंज करना है ताकि जो है एक सही मीनिंग इस सेंटेंस का निकल सके और फिर जो है आपको सही सीक्वेंस बताना है। The grocer, यहाँ पे सबसे पहले सबकी मीनिंग देख लेते हैं, तब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि किसको पहले रखना है। तो the grocer मतलब क्या हो जाता है, पंसारी। ग्रॉसर मतलब होता है पंसारी, जो किराने की दुकान करता है। Did not listen to the protest of customer, उसने जो है नहीं सुना to the protest of customer, customer के प्रोटेस्ट को। Who was in the habit of weighing less, जो आदत में था, वेइंग लेस मतलब कम तोलने की, मतलब जिसकी आदत थी कम तोलने की। हुम ही हैड चीटेड, जिसको उन-, उसने धोखा दिया था। विथ ग्रेट ऑडासिटी, ऑडासिटी मतलब चालाकी, बहुत ही चालाकी से। तो यहाँ पे जो है ये तो पहले रहेगा ही the grocer मतलब पंसारी। फिर इसके बाद ले सकते हैं दो number, who was in the habit of weighing less, जिसकी आदत थी कम तोलने की, तो दो नंबर पहले ले लिया हमने। फिर इसके बाद ले सकते हैं did not listen to the protest of customer, एक नंबर वाले को, उसने कस्टमर के प्रोटेस्ट को नहीं सुना। होम ही हैड चीटेड, इसके बाद इसको ले सकते हैं जिसको उसने धोखा दिया था, मतलब जिनको उसने धोखा दिया था, तो तीन नंबर आ जाएगा। विथ ग्रेट ऑडासिटी, बड़ी ही चालाकी से, तो टू वन थ्री फोर। पंसारी जिसकी आदत थी कम तोलने की, उसने अपने कस्टमर्स के प्रोटेस्ट को नहीं सुना जिनको वो धोखा देता था, बहुत ही चालाकी से। तो यहाँ पे बिल्कुल सही सेंस यहाँ पे निकल रहा है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, टू वन थ्री फोर। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये जो है आखिरी क्वेश्चन है, the impact. तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको क्या करना है, रीअरेंज करना है। तो सबसे पहले मीनिंग देखेंगे, the impact मतलब प्रभाव, तो ये तो पहले रहेगा ही। फिर दिया गया है इज टू बी सीन, मतलब देखा जा सकता है, in the diverse changes in consumer habits, किसमें, इन द डाइवर्स चेंजेस, विभिन्न परिवर्तनों में, इन कंज्यूमर हैबिट्स, ग्राहकों की आदतों में, of technological and industrial development, technique, technological और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का, इन सिटीज़ यानी शहरों में, towns and even in village agglomerates. तो दोस्तों शहरों में और कस्बों और यहाँ तक कि गाँव क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में भी। तो यहाँ पे जो है इसका सही आंसर क्या होगा, तो the impact ये तो सबसे पहले रहेगा ही, उसके बाद हम ले सकते हैं तीसरा ऑप्शन, the impact मतलब प्रभाव किसका, टेक्नोलॉजिकल और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का।
फिर जो है इसके बाद इस टू बी सीन ले सकते हैं, देखा जा सकता है। तो पहले जो है थ्री को हमने लिया, फिर जो है वन को लिया, और उसके बाद कहाँ देखा जा सकता है? Is to be seen in the diverse changes in consumer habits. किसमें देखा जा सकता है? इन द डाइवर्स चेंजेस, मतलब उपभोक्ताओं की विभिन्न आदतों में जो है देखा जा सकता है। तो उसके बाद दो ले सकते हैं। और कहाँ? इन सिटीज़, शहरों में, कस्बों में और ग्रामीण क्षेत्रों में भी। तो उसके बाद फोर हो जाएगा, थ्री वन टू फोर। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, थ्री वन टू फोर। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.